नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। और आज की अपनी पॉलिटी की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं। पॉलिटी की क्लास में हमने अभी तक बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स देख लिए हैं, उनकी एक बार थोड़ी सी चर्चा और उसके बाद अगले हिस्से की तरफ हम बढ़ेंगे। तो Indian Polity पढ़ने के क्रम में हमने पाया है कि हमने एक इंट्रोडक्टरी सेगमेंट कर लिया था इसका। वो क्या था इंट्रोडक्टरी सेगमेंट, वो अपनी हर क्लास में मैं बताता हूँ और इसलिए इस क्लास में भी बताऊँगा। इंट्रोडक्टरी सेगमेंट में हमने सबसे पहले इस Indian Polity शब्द को जानने की कोशिश की। Indian Polity शब्द दो शब्दों से बना है, पहला इंडियन और दूसरा पॉलिटी। इंडियन शब्द के मतलब क्या होता है? इंडियन शब्द का मतलब है एक स्टेट, एक राज्य। भारत एक राज्य है। राज्य का मतलब जो आज के कॉन्सेप्ट में हम स्टेट के बारे में जानते हैं उस तरीके से नहीं। राज्य हर उस इकाई को कहते हैं जिसमें एक सरकार चलती है, जिसका एक ख़ास ज्योग्राफिकल एरिया होता है, जिसमें एक पॉपुलेशन रहती है और उस पॉपुलेशन को गवर्न करने वाली गवर्नमेंट होती है जो कि अपने आप में सोवरन होती है। इतने सारे एलिमेंट मिलकर एक स्टेट बनाते हैं और भारत इस लिहाज से, इस डेफिनेशन के लिहाज से एक स्टेट है। स्टेट के बारे में हमने जाना, उसके एलिमेंट्स के बारे में हमने जाना और हमने पाया कि सारे के सारे एलिमेंट्स ज़रूरी हैं, बिना एक एलिमेंट के भी किसी भी एंटिटी को स्टेट नहीं कहा जा सकता। फिर हमने समझा था पॉलिटी क्या होती है, हमने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की ज़रूरत क्यों होती है ये जाना था और भारत के कॉन्टेक्स्ट में why we need a political structure उसकी बात की थी। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को समझने के क्रम में हमने ये भी जाना कि, अ, पहले से काफ़ी लंबे समय से जब भी लोगों ने मिलजुल कर रहना सीखा, एक व्यवस्था के अंतर्गत रहना सीखा, तो वो व्यवस्था किसी न किसी प्रकार का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर थी और हर समय में अलग-अलग तरह के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर देखे गए उस समय की ज़रूरत के हिसाब से, और जिस तरह से हमारा विकास होता रहा, हमारी सभ्यता का विकास होता रहा, उस तरीके से भी। एज अ ह्यूमन सिविलाइजेशन मैं बात कर रहा हूँ। और भारत के कॉन्टेक्स्ट में why we need a political structure, तो फिर भारत की तो बहुत सारी ज़रूरतें हैं। भारत एक डाइवर्स कंट्री है, इसमें बहुत सारे मुद्दे हैं, बहुत सारे धर्म, जाति, लिंग, भाषा के लोग हैं, अलग-अलग प्रजाति समूह हैं, आदिवासी समूह हैं, उन सबके अपने अपने हित हैं और उन्हें एक छत के नीचे बांध के रखना या फिर उन्हें एक सूत्र में पिरोए रखना ज़रूरी है, एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की डिमांड करता है, वरना ये देश बिखर जाएगा और इस देश का बिखरना किसी भी देशवासी के हित में नहीं है। We need a political structure, we need a strong political structure. इसकी चर्चा हमने इंट्रोडक्टरी क्लास में काफ़ी बेहतर तरीके से की है, आप ज़रूर वहाँ देखेंगे। तो Indian Polity के दो शब्दों का अर्थ हमने समझा। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर अब क्या होता है हमने फिर वो इंट्रोडक्टरी क्लास में समझा। अब political structure runs on three organs, तीन तरह के जो ऑर्गन्स हैं उन पे चलता है। आपको कोई व्यवस्था यदि बनानी है तो उस व्यवस्था को बनाने के लिए आपको कुछ नियम बनाने होंगे, कुछ कायदे बनाने होंगे, कुछ कानून बनाने होंगे। तो नियम बनाने का जो काम है वो कौन करता है? तो नियम बनाने का काम विधायिका करती है। विधायिका का अर्थ है लेजिस्लेचर। इस पूरी बात से मुझे लगता है बार-बार इसका जो रिवीजन है उससे आप शायद उकता जाएं अगर आप रोज़ हमारी क्लास देखते हैं, लेकिन एक इसका फ़ायदा है कि आपको ये बात पूरी तरीके से याद हो जाएगी, इसे आपको दोबारा कभी कॉपी में देखने की या नोट्स देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो it's a revision which I am doing on behalf of you. अगर आपके पास समय ना हो तो लगातार हमारे वीडियो देखिए, आपका रिवीजन भी होता जाएगा। खैर, तो विधायिका होती है जो कानून बनाने का काम करती है। सारे देश में एक व्यवस्था लागू करने के लिए आपको कुछ नियम ज़रूरी हैं, उन नियमों के आधार पर इस देश का शासन होना ज़रूरी है और ये सब करने का काम जिस ऑर्गन के पास रहता है वो है विधायिका। दूसरा जो ऑर्गन है, इन सब नियम बनाने पे इन नियमों को लागू कौन करेगा? लागू करने का काम वो है कार्यपालिका का, जिसे हम एग्जीक्यूटिव भी कहते हैं। कानून लागू हो गए, अगर अब कोई विवाद है, मान लीजिए एक कानून बनाया गया है कि लाल बत्ती जलने पर सारे वाहनों को रुक जाना है, ये कानून विधायिका ने बना दिया। एक ट्रैफिक पुलिस का व्यक्ति as an executive of that rule वहाँ पर मौजूद है चौराहे पर, तो लाल बत्ती जलती है, वहाँ पर ट्रैफिक पुलिस का व्यक्ति रहता है और वो सभी गाड़ियों को देखता है कि वो रुकी या नहीं रुकी, या फिर कोई कैमरा लगा रहता है आज के समय पे। ये दो काम तो हो गए, लेकिन इस सब के बावजूद यदि कोई व्यक्ति रूल तोड़ दे या कोई ऐसा विवाद हो जाए जो कि देश के अंतर्गत है, देश के कानून के तहत कुछ ऐसी बातें हो गई हैं जिसमें आपसी विवाद हो चुके हैं लोगों के, क्योंकि जब भी हम किसी समाज में सभ्यता में रहते हैं तो लोगों के विवाद तो होते ही हैं। इसी प्रकार जो सरकारें हैं उनके भी आपस में विवाद हो सकते हैं। तो ये सारी की सारी कंडीशंस में, इसे मैं एक सिंपल एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लीजिए लाल बत्ती जली और कोई वाहन नहीं रुका, तो फिर क्या होगा? उस स्थिति में वाहन चालक का एक चालान कटता है और ये चालान कटने में आपके सामने आती है तीसरी ऑर्गन किसी भी प्रकार के विवाद को निपटाने के लिए, न्यायपालिका। और न्यायपालिका को ही कहते हैं जुडिशरी।
एक देश में एक व्यवस्था है, एक सरकार है जो चल रही है और अगर उस देश की सरकार उस देश के नागरिकों के खिलाफ काम करती है तो फिर सरकार जैसी शक्तिशाली संगठन को काबू में रखने के लिए आपको एक न्यायपालिका की आवश्यकता है। और डेमोक्रेसी में और भी कई तरीके होते हैं, मगर न्यायपालिका की आवश्यकता आपको है। जैसे डेमोक्रेसी में फेडरल स्ट्रक्चर में अलग अलग स्टेट्स हैं, उन स्टेट्स के बीच कुछ विवाद हो जाए, स्टेट्स और सेंटर के बीच कोई विवाद हो जाए, यहाँ पर स्टेट का मतलब प्रांतों से है, उन राज्यों से छोटे छोटे जो एक देश के भीतर आते हैं, और जो पहले हमने आपको स्टेट का मतलब बताया वो किसी देश के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो दोनों प्रकार से स्टेट का यूज़ होता है। हमको समझना होगा कि कौन सा एग्जाम्पल दिया जा रहा है, उसके आधार पर स्टेट की डेफिनेशन हमारी समझ में आएगी। तीन तरह के ऑर्गन ज़रूरी हैं। इन तीन तरह के ऑर्गन से हम किसी देश के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को बनाए रखते हैं, उस देश के ढांचे को बरकरार रखते हैं। इन तीन ऑर्गन की हमने बात की थी। इन तीन ऑर्गन्स के आपस में क्या क्या रिलेशन होते हैं, उनके आधार पर सरकारों की जो ढांचे हैं वो तय होते हैं। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसमें तीनों ही ऑर्गन सेपरेट रहते हैं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसमें विधायिका और कार्यपालिका आपस में जुड़े रहते हैं। तो ये सब रिश्ते हैं इन तीनों ऑर्गन्स के। इसके आधार पर आपको अलग अलग तरह से सरकारी ढांचे देखने को मिलते हैं। ये सारी बातें हम अपनी इंट्रोडक्टरी क्लास में कर चुके थे। यहाँ पर इनको मेंशन करने का सिर्फ और सिर्फ ये कारण था कि आपको ये बात समझ में आए कि हमने किस तरीके से इन चीज़ों को पढ़ा, किस तरीके से हम इन चीज़ों पर सामने आए थे। इंट्रोडक्टरी क्लास का मतलब ही यही था कि आपको इस बात का एक भान करा दिया जाए कि Indian Polity को आप किस प्रकार से पढ़ेंगे, Indian Polity को हमने किस प्रकार से अध्ययन करना है, वो कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हैं जिन्हें जानना बेहद ज़रूरी है। इंट्रोडक्टरी क्लास के बाद हमने मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन देख लिया था। मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में हमने संविधान सभा के बारे में जानकारी ली थी, संविधान सभा का गठन किस प्रकार हुआ, उसको क्या-क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ा, वो भले ही क्रिप्स मिशन हो, देन कैबिनेट मिशन हो, उसके बाद formation of the constituent assembly हो, जिसको लेकर जो चुनाव थे उनको लेकर कुछ विवाद हों, मुस्लिम लीग का रवैया हो, प्रिंसली स्टेट्स का रवैया हो, उस सब के बावजूद एक संविधान सभा बनकर तैयार होना और उस संविधान सभा के द्वारा भारत का संविधान बनाना, उसमें कौन-कौन सी चुनौतियाँ थी, कौन-कौन सी डिबेट्स हुई, कौन-कौन सी विचारधाराएँ थी जिन्हें आपस में लेकर चलना था, इन सब बातों की चर्चा हमने की थी मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में। और आपको वो चैप्टर भी ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि ये एक भूमिका तैयार करेगा आपकी जो Indian Polity है उसके डीप कॉन्सेप्ट्स को समझने की। जब तक हम अपने कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर, हमारे जो संविधान निर्माता है, उनके विचारों से अवगत नहीं होंगे, उनकी सोच से अवगत नहीं होंगे, तब तक हमें ये बात समझ में नहीं आएगी कि ये जो संविधान है में जो ये मुद्दे लिखे गए हैं, जो बातें लिखी गई हैं, उनके पीछे दरअसल मंशा मंशा क्या है।
इसके बाद हमने जब मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन और उसमें जुड़े बहुत सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन थी, उस सब का अध्ययन कर लिया, तब हम आगे बढ़े थे अपनी कॉन्स्टिट्यूशन की किताब को खोलने में। कॉन्स्टिट्यूशन की किताब खोलने पर हमें जो सबसे पहली चीज़ देखने को मिलती है वो है हमारे देश के संविधान की उद्देशिका, उसकी प्रियम्बल। और प्रियम्बल में लिखी गई बातें आपको उद्देश्य प्रस्ताव में लिखी गई बातों से मेल खाती हुई दिखेंगी। उद्देश्य प्रस्ताव की बात हमने मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में की थी। मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में जब हम proceedings of the constituent assembly पढ़ रहे थे, संविधान सभा की प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ रहे थे, तब हमने देखा था कि 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू एक उद्देश्य प्रस्ताव रखते हैं संविधान सभा के सामने। उद्देश्य प्रस्ताव का सीधा-सीधा अर्थ है कि जो संविधान हम बनाने जा रहे हैं, ये जो संविधान तैयार किया जाने वाला है, इस संविधान का क्या उद्देश्य होगा, ये इस देश के नागरिकों को या इस देश के निवासियों को क्या मुहैया कराने के लिए किया जा रहा है, किस तरह के राजनीतिक ढांचे को हम मुहैया कराएंगे, किस तरह की व्यवस्था हम लोगों को देंगे, वो सारी बातें और हमारी क्या एस्पिरेशंस हैं एज अ कंट्री, हम क्या गेन करना चाहते हैं, उन सब बातों की चर्चा उस उद्देश्य प्रस्ताव में थी। ये एक मार्गदर्शक की तरह कार्य कर रहा था जिसके आधार पर हम अपने देश का संविधान लिखने जा रहे थे। इन सारे मार्गदर्शनों के आधार पर हमने अपने देश का संविधान तैयार किया, उसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया और जब हमने इसे लागू किया तो हमने इस संविधान में भी उन सारे उद्देश्यों को लिखा एक खास फॉर्मेट में, एक खास पृष्ठ पे, जिसे हम भारत की प्रियम्बल या भारत की उद्देशिका कहते हैं। इन सब बातों को लिखने का कारण क्या था? उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में अगर हम समझें तो हम ये बात समझ सकते हैं कि देखिए, एक देश का हमने संविधान बनाना है, उस देश का संविधान यदि बनाना है तो एक पहले ही बात तय कर ली जाए कि भाई ये जो गाइडिंग लाइट है इसकी क्या रहेगी, हमें कहाँ जाना है, वो जो दिशा है वो हमारी तय हो। ये ज़रूर उद्देश्य प्रस्ताव हमें दिखाता था। मगर जो संविधान तैयार हो गया उसकी गाइडिंग लाइट के थ्रू हमने सारे प्रोविजंस लिख लिए, उस सब के बावजूद अब संविधान में प्रस्तावना जैसी चीज़ या उद्देशिका जैसी चीज़ लिखने की, प्रियम्बल जैसी चीज़ लिखने की क्या ज़रूरत थी? तो इसके पीछे सीधा सीधा अर्थ है, देखिए देश का संविधान तो तैयार हो गया है और उसमें बहुत सारी बातें लिखी गई हैं, उसको अपने आप में एक सैंक्टिटी प्रोवाइड की गई है, बहुत सारे ऑर्गन्स हमारे डिवाइस कर दिए गए हैं, लेजिस्लेचर के जो रोल हैं वो प्ले वो करेंगे, एग्जीक्यूटिव का रोल वो प्ले करेंगे, जुडिशरी कैसे काम करेगी, ये सब बातें भी संविधान में लिख दी गई हैं। मगर आने वाले समय में ये देश बहुत आगे तक जाएगा और एक दिन जो ये संविधान निर्माण की तारीख है, ये पुरानी हो जाएगी। आज़ादी के पिचहत्तर साल हमारे हो चुके हैं और एक दिन सौ साल भी होंगे, दो सौ साल भी होंगे और ख़ास तौर पर जैसे जैसे समय बीतता है, भविष्य में चीज़ें बदलती हैं। जिन मूल्यों, जिन आदर्शों पर रहकर हमने इस देश के संविधान को बनाया था, वो कहीं धुंधले ना पड़ जाएं, उन सब बातों को इस देश के नागरिक ना भूल जाएं, या फिर इस देश की जो संस्थाएं हैं वो तानाशाही रवैया ना अपनाएं। उसके लिए ज़रूरी है कि बार बार उनको एक बात याद दिलाई जाए जो इस देश के संविधान को बनाने में निहित थी, जो इस देश के संविधान का उद्देश्य था। और इसीलिए पूरे के पूरे संविधान को लिखने के बाद उसके सबसे पहले पृष्ठ में आपको उद्देशिका लिखी हुई मिलती है, ताकि आप ये समझ सकें कि इस देश का संविधान किन आधारों पर बना था और वो आधार हमेशा बने रहेंगे। देश का संविधान तैयार होने के बावजूद आपको उन आधारों से खिलवाड़ नहीं करना है, आपको उन मूल्यों से खिलवाड़ नहीं करना है, आपको उन संकल्पनाओं, उन एस्पिरेशन से खिलवाड़ नहीं करना है। और ये गाइडिंग प्रिंसिपल है ये देखने के लिए कि इस देश के संविधान में लिखी गई बातों का असल मतलब क्या है। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी वक्त वक्त पर टिप्पणी की है और उनका कहना था कि preamble provides a guiding light to read the constitution. हमारे देश के संविधान को बेहतर तरीके से जानने के लिए आपको इस देश की उद्देशिका को ज़रूर पढ़ना चाहिए और इसलिए हमने प्रियम्बल का अध्ययन किया था। प्रियम्बल के अध्ययन में हमने कुछ खास सवालों के जवाब भी तलाशे थे, जिसमें सबसे पहली बात है कि क्या ये जो प्रियम्बल है ये संविधान का भाग है या नहीं। उसके बाद दूसरी बात हमने जानी थी कि अगर ये संविधान का भाग है तो क्या इसमें संशोधन जो करना है वो संविधान संशोधन प्रक्रिया के द्वारा ही किया जाएगा। इन सब बातों को जानने के लिए, इन सब बातों को ठीक से समझने के लिए हमने आ, कुछ ऐतिहासिक जो केस थे जो सुप्रीम कोर्ट के सामने आए थे उनका अध्ययन किया था। सुप्रीम कोर्ट के सामने जो केसेस आए उनसे ये बात स्पष्ट हुई कि preamble is a part of constitution and it can be amended with the help of article 368। फिर एक और सवाल सामने आता है कि अगर विधायिका कोई ऐसा कानून बना दे जो प्रियम्बल में लिखे गए उद्देश्यों को लागू ना करता हो, या फिर जिस प्रकार से हम फंडामेंटल राइट्स को लागू करने के लिए डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हैं, क्या प्रियम्बल में लिखी गई बातों को लागू करने के लिए भी हम सीधे न्यायपालिका में जा सकते हैं? तो इस पर जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जजमेंट से जो बात उभर कर सामने आती है, जो टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट ने की थी, उससे हमें समझ में आता है कि जो प्रियम्बल में लिखी गई बातें हैं वो एक मार्गदर्शक के तौर पर कार्य करेंगे इस देश की सरकारों के लिए। उन सब बातों से खिलवाड़ करने की इजाज़त इस देश की सरकारों को नहीं है और इसके लिए संविधान की व्याख्या का अधिकार भारतीय सुप्रीम कोर्ट के पास है।
लेकिन इन सब बातों को आज ही लागू करना है, अभी लागू करना है, इस तरह की बात लेकर कोई न्यायपालिका पे नहीं जा सकता। दोज जो वैल्यूज़ हैं, those principles are not legally enforceable, they are just a moral compass for any government. जिस प्रकार राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं वो भी उद्देशिका में लिखी गई बातों की पुष्टि करने के लिए ही लिखे गए हैं, वो लीगली इन्फोर्सेबल नहीं है। इस प्रकार जो प्रियम्बल में लिखी गई बातें हैं, those are also not legally enforceable, although they provide a moral compass, a moral duty to any government to run its governance. इन सब बातों के साथ ही हमारा प्रियम्बल पे जो चैप्टर था वो समाप्त हुआ। फिर हमने पार्ट वन का डिस्कशन किया था। पार्ट वन में भारत और उसके राज्य क्षेत्र से संबंधित सारी बातों की चर्चा है। सबसे पहली बात जो आर्टिकल वन के पहले भाग में मिली थी, दैट इज़ हमने ये देखा कि इसमें भारत के लिए दो नामों का प्रयोग किया गया है। India that is Bharat shall be a union of states कहा गया है। तो इसमें दो बातें हमें जानने वाली थी कि भारत और इंडिया ये दो नाम क्यों लिखे गए संविधान में, और दूसरी बात ये यूनियन ऑफ स्टेट्स का क्या मतलब है। पर विस्तृत चर्चा हम कर चुके हैं, आप हमारी पिछली क्लासेस देखिए, उसमें आपको उसका जवाब मिल जाएगा। फिर आगे के आर्टिकल्स बताते हैं internal reorganisation, external reorganisation of Indian Union, यानी कि भारतीय राज्य में किसी अन्य राज्य को मिलाने के लिए क्या प्रक्रिया है जिसका पालन करना होगा, उससे संबंधित कौन-कौन सी ऐतिहासिक बातें हैं, कौन-कौन से ऐसे मुद्दे रहे हैं जब हमने भारत में किसी देश को या भारत देश में किसी हिस्से को मिलाया है। फिर हम इंटरनल रीऑर्गेनाइजेशन देखते हैं। भारत में पहले से मौजूद जो राज्य हैं उन राज्यों में किस प्रकार से संसद के पास शक्ति है कि वो उन राज्यों के साथ कुछ भी कर सकती है, और ये शक्ति संसद को क्यों दी गई है, इसके पीछे के जो क्या कारण है वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। और आर्टिकल फोर आखिर में ये बात बताता है कि जो सारे काम आर्टिकल टू और आर्टिकल थ्री के तहत किए जाएंगे, इन सारे कामों को करने के लिए संविधान संशोधन की प्रक्रिया जो आर्टिकल 368 में दी गई है उस प्रक्रिया के तहत इन्हें न माना जाए, यानी कि इसके लिए आपको किसी प्रकार से दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल और केवल सिंपल मेजॉरिटी के माध्यम से किया जा सकता है। तो यहाँ पर हमें संविधान के उस फ्लेक्सिबल नेचर का भी पता चला, जहाँ पर वो रिजिड ना होकर एक फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन की का उदाहरण प्रस्तुत करता है। ये सारी बातें जो मैं आपको flexibility, rigidity, unitary with federal with unitary bias, ये सब बातें जो आपको बता रहा हूँ, ये हमने मेक, uh, जो मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है के आखिर में कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ी थी कि भारत का संविधान विस्तृत लिखा हुआ संविधान है, किसी भी देश का सबसे बड़ा लिखा हुआ संविधान भारत का संविधान है। इसके अलावा इसमें कुछ फेडरल नेचर के साथ साथ यूनिटरी नेचर की भी चीज़ें हैं जो आर्टिकल दो और तीन में हमें देखने को मिली उसका उदाहरण। उसके अलावा भी उसमें democracy, sovereign, parliamentary form of republic, इस तरह की जो भी बातें हैं, इस तरह के जो भी कॉन्सेप्ट लिखे गए हैं उन सब के बारे में हमें चर्चा हमने की थी। और ख़ास तौर पर प्रियम्बल में जो बातें हमने लिखी थी उनको भी हमने जब एक्सप्लेन किया था तब भी इन सारे कॉन्सेप्ट को हम विस्तर विस्तृत चर्चा कर चुके हैं। तो इतनी सारी बातें होने के बाद पार्ट वन कंप्लीट हुआ था और आज हम देखते हैं पार्ट टू। आई होप आपको अभी तक जो हमने रिवाइज़ किया है वो बातें दोबारा से समझ में आई होंगी। तो पार्ट टू दरअसल डील करता है जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है उसका पार्ट टू सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता से संबंधित है। नागरिकता से संबंधित आर्टिकल्स पढ़ने से पहले हमें जानना होगा कि नागरिकता को कैसे समझा जाता है, नागरिकता के क्या-क्या मूल मुद्दे हैं। तो उस बात को जानने के क्रम में हमें देखना पड़ेगा। In the constitution there is only mentioned about the citizenship at the time of commencement of the constitution. For the future, all the power regarding setting the rules for citizenship is given to the parliament. ये स्टेटमेंट दरअसल ये बताता है, अगर हम नागरिकता संबंधी प्रावधान पढ़ रहे हैं जो कि पाँच पाँचवें आर्टिकल से शुरू होते हैं, ये हमें बताता है कि जो संविधान में लिखी गई बातें हैं, यानी कि जो अनुच्छेद में कही गई बात है, वो बात जो देश का संविधान लागू होने जा रहा था उस समय पर नागरिकता की क्या स्थिति होगी उनके बारे में बताता है। एक बार संविधान लागू हो जाए और वक्त के साथ हम आगे बढ़ते रहें अपने देश में, जो यात्रा है वो उसकी चलती रहे, तब नागरिकता संबंधी क्या प्रावधान होंगे बदली हुई परिस्थितियों में, उन सब पर निर्णय लेने की जो शक्ति है वो इस देश की संसद के पास है। तो कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ at the commencement of the Indian constitution what is the status of citizenship या किस प्रकार से आप नागरिकता ले सकते हैं उसके बारे में बताता है। और आखिर में जब बाद के समय में हमें कुछ भी बदलाव करने होंगे उन पर जानकारी पार्लियामेंट के थ्रू हमें मिलती है। इतनी सारी बातें जब हमने देख ली, इतनी सारी बातों का जब हमने अध्ययन कर लिया, तो हम देखते हैं अगली बात, Indian parliament had used its power to form the citizenship rules for the first time in 1955, that is known as Citizenship Act 1955, and after that it had been done time to time whenever required. तो सबसे पहली बात, नागरिकता के बारे में पढ़ने से पहले आपको ये जाननी होगी कि नागरिकता जब संविधान बन रहा था उस समय क्या रहेगी, इसकी चर्चा संविधान में लिखी गई है। और जब संविधान बन गया उसके बाद पार्लियामेंट के पास शक्ति है कि वो नागरिकता को रीडिफाइन कर सकती है। और इस क्रम में जो हमारे देश की संसद है उसने एक रूल या एक एक्ट सबसे पहले पास किया था, दैट इज़ सिटीजनशिप एक्ट 1955। और इस ही एक्ट में वक्त के साथ साथ लगातार बदलाव करते रही भारतीय जो संसद है वो, और जो अमेंडमेंट्स है वो आपके सामने हम पेश करते रहेंगे, कौन-कौन से बदलाव किए गए वक्त वक्त पे। हाल ही के दिनों में एक सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट चर्चा में रहा था। जो आपने जो ये वर्ड सुना है जिसे सी ए ए कहते हैं, that citizenship amendment act itself is an amendment to this act which is passed in 1955, और उसी में बदलाव करके हमें ये जो नए नियम हैं, जो नए कुछ बातें लिखी गई वो मुहैया की गई थी। तो सबसे पहली बात जो समझ ली हमने सिटीजनशिप के बारे में, संविधान जो बात लिखता है वो संविधान के लागू होने के समय की है, और आखिरकार जो संविधान संबंधी निर्णय है वो इस देश की संसद ही लेगी, इस देश की नागरिकता का निर्धारण आखिरकार संसद करेगी। इतनी बात समझने के बाद अब हम देखते हैं कि डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ पर्सन्स क्या होती हैं। नागरिकता की बात हम कर रहे हैं तो इसका मतलब हम नागरिक की बात कर रहे हैं, तो नागरिक कौन होता है उसे जानने के क्रम में हमें ये भी जानना होगा कि नागरिक के अलावा और कौन-कौन सी कैटेगरीज हो सकती हैं किसी देश में रहने वाले व्यक्ति की। तो सबसे पहली कैटेगरी तो हमारी समझ में जो आती है वो है सिटीजन। सिटीजन क्या होते हैं उनके बारे में देखते हैं, हमें क्या बात जाननी है। फिलहाल हम देख रहे हैं generally people living in any country can be categorized into four groups based on their legal status. पहले जो फोर ग्रुप है उनमें पहला जो कैटेगरी है that is citizens. Citizens are full members of a country. किसी भी देश के संपूर्ण सदस्य होते हैं उस देश के नागरिक। संपूर्ण सदस्य होने का मतलब जैसे ये आपका ही घर है, अपने घर में आप संपूर्णता से रहते हैं और आपके घर में यदि कोई मेहमान आया हो तो वो उतना संपूर्ण सदस्य नहीं रहता उस घर का, वो फॉर अ टाइम बीइंग आता है। तो जब अपने घर में रहते हैं तो कुछ कंफर्ट्स हमें मिलते हैं, कुछ सुविधाएँ हमें मिलती हैं, और मेहमान जो कभी आते हैं तो उन्हें भी कुछ सुविधाएँ और कुछ कंफर्ट्स मिलते हैं, बट दोनों में फ़र्क होता है। आपके घर से आप ज़्यादा फेमिलियर होते हैं, मेहमान आपके घर से उतने फेमिलियर नहीं होते हैं, आपके तौर तरीकों से उतने परिचित नहीं होते हैं। खैर, they are the full members of a country. Citizens full member होते हैं किसी कंट्री के।
They pay allegiance to the state and its constitution. सबसे ज़रूरी बात, किसी भी देश का नागरिक होने का सीधा सीधा अर्थ है उस देश के संविधान के प्रति निष्ठा प्रकट करना। और ये निष्ठा प्रकट हम लगातार करते हैं रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करके, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को बनाए रख के, और कोई भी इन्हें तोड़ता है तो उसे जब सज़ा मिलती है तो उस सज़ा को स्वीकार करके हम इस बात की तस्दीक करते हैं कि we pay our allegiance towards the Indian constitution. हम भारतीय संविधान और उसके द्वारा बनाई गई व्यवस्था का पालन करने के लिए खुद को तैयार रखते हैं। They have all the fundamental rights and many legal rights provided by the constitution. तो सिटीजन्स के पास बहुत सारे मूल अधिकार होते हैं और उसके अलावा कुछ कानूनी अधिकार भी होते हैं जो उन्हें संविधान प्रदान करता है। तो सिटीजन्स की बात जब हम कर रहे हैं, वो पूर्ण सदस्य हैं किसी भी राष्ट्र के, वो उस राष्ट्र के संविधान के प्रति निष्ठा प्रकट करते हैं और इसके बदले में उन्हें कुछ अधिकार दिए जाते हैं, कुछ फंडामेंटल या मूल अधिकार उन्हें प्रोवाइड किए जाते हैं। इन मूल अधिकारों के अलावा उस देश का संविधान उन्हें कुछ कानूनी अधिकार भी देता है। अगली बात हम देखते हैं, also it is expected from the citizens to fulfil the responsibilities assigned to them by the state. तो ये माना जाता है कि सिटीजन्स जो हैं वो अगर किसी देश के नागरिक हैं तो उनको कोई भी जिम्मेदारी यदि दी गई है देश के द्वारा, उस जिम्मेदारी का वो पूर्ण तरह से निर्वहन करेंगे। अगली बात है to know about the citizenship of a person, the normal criteria is to know that he or she holds the passport of which country और eligible to get the passport of which country. किसी भी तरीके से अगर आपको किसी की नागरिकता के बारे में पता करना है तो आपको ये बात जाननी चाहिए कि वो किस देश का पासपोर्ट होल्ड करता है। जो व्यक्ति जिस देश का पासपोर्ट रखता है वो उस देश का नागरिक होता है, या अगर किसी के पास पासपोर्ट नहीं है तो उसकी योग्यता किस देश के पासपोर्ट को धारण करने की है, इसके आधार पर निर्धारित हो जाएगा कि वो किस देश का नागरिक है। This is the this is all information about citizenship, जिसके सिटीजनशिप के बारे में, नागरिकता के बारे में हमें ये मूल बातें जाननी चाहिए। तो एक फुल मेंबर हैं किसी कंट्री के, उस देश के संविधान के प्रति निष्ठा प्रकट करते हैं, उन्हें कुछ फंडामेंटल राइट्स और लीगल राइट्स दिए जाते हैं और उनसे अपेक्षा की जाती है कि वक्त वक्त पर राष्ट्र उनसे जिन ड्यूटीज़ की अपेक्षा करता है वो ड्यूटीज़ को वो पूरा करेंगे। और अगर किसी देश के नागरिक के बारे में जानकारी चाहिए कि वो किस देश का नागरिक है तो उसका पासपोर्ट देख लीजिए, या फिर उन कंडीशंस को वो सेटिस्फाई कर रहा है किसी देश का नागरिक, अगर वो हमें जानना है किस देश का नागरिक है तो क्या वो उन कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है जो उस देश का पासपोर्ट गेन करने के लिए उसे चाहिए होती हैं।
इतनी सारी बातें सिटीजन से संबंधित हो गई। Then the next category is known as aliens. Alien दरअसल आप जिन अर्थों में जिनका एलियन शब्द समझते हैं वो इसका अर्थ नहीं है। एलियन का अर्थ है अनागरिक, आप इसे कह सकते हैं, यानी कि ये किसी भी कंट्री में अगर कोई एलियन है तो उसे अनागरिक या दूसरे देश का व्यक्ति कह सकते हैं। इसे आप विदेशी व्यक्ति भी कहते हैं। लेकिन अगर हम अभी सिटीजनशिप पढ़ रहे हैं तो सिटीजनशिप पढ़ने के क्रम में जो नागरिक नहीं है वो एक कैटेगरी में एलियन होगा। कुछ और कैटेगरीज भी होती हैं जो नागरिक नहीं है, मगर एक अर्थ में हम समझते हैं। अगर वो नागरिक नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि वो कहीं का भी नागरिक नहीं है। कोई व्यक्ति किसी और देश का नागरिक है और किसी दूसरे देश में आया हुआ है तो उस देश के लिए वो एलियन है, इतनी सी बात है। But he is a citizen of some country, वो किसी न किसी देश का नागरिक ज़रूर होगा। तो they are the citizens of other countries. Aliens are the citizens of other countries. Technically are called foreigners. मैंने आपको बताया उन्हें आप विदेशी भी कह सकते हैं तकनीकी तौर पर। Aliens can be divided into two categories. अब विदेशियों को हम दो हिस्सों में बांटकर समझ सकते हैं। पहला है फ्रेंडली एलियंस एंड दूसरा है enemy aliens. Enemy aliens belongs to such countries which are in war with our country and the rest are categorized as friendly aliens. Enemy aliens उनको कहा जाता है उन देशों के नागरिक जो हमसे, हमारे देश से युद्धरत देश हैं, उन देशों के नागरिकों को हम दुश्मन नागरिक या एनिमी एलियन कहते हैं, दुश्मन विदेशी कहते हैं। किसी देश से हम युद्धरत हैं, हमारी लड़ाई चल रही है, तो उस देश का नागरिक हमारे लिए एनिमी एलियन होगा और इस सब के अलावा बाकी सारे विदेशी नागरिक हमारे लिए फ्रेंडली एलियन होंगे। या फिर किसी देश को अगर हमने एनिमी स्टेट का दर्जा नहीं दिया है तो फिर वो देश का नागरिक हमारा फ्रेंडली एलियन होगा या उसे फ्रेंडली फॉरेनर कह सकते हैं। ये दो कैटेगरी हैं विदेशी नागरिकों की। जिन देशों के साथ हम युद्धरत हों उस देश के नागरिक आर एनिमी एलियंस, और या फिर हमने किसी देश को दुश्मन देश की कैटेगरी में रखा हो, एनिमी स्टेट की कैटेगरी में उसे डाला हो, तो वो सारे आते हैं हमारे एनिमी एलियंस में, और बाकी उसके अलावा सभी फ्रेंडली एलियंस की कैटेगरी में आ जाते हैं। ओके, फिर हम देखते हैं aliens do not have all the rights which are given to citizens. ये फ़र्क है एलियंस में और सिटीजन्स में। जितने सारे अधिकार नागरिकों को मिले हुए होते हैं उतने सारे अधिकार एलियंस को या विदेशी नागरिकों को नहीं मिलते। ये जानने लायक बात है। उन्हें भी कुछ अधिकार देता है हमारा देश, मगर वो सारे नहीं देता जितने नागरिकों को दिए जाते हैं।
Constitution and some other acts clarify about the rights which are not given to aliens. तो हमारे देश का संविधान और कुछ कानून या अधिनियम जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो, ये सब हमें बताते हैं कि ऐसे कौन से राइट्स हैं जो किसी विदेशी नागरिक को नहीं मिलेंगे। For example, in India foreigners do have right to life which is provided in Article 21 of the Constitution, but don't have a right to freedom which is provided in Article 19 of the Indian Constitution. ये आप कह सकते हैं कि राइट टू फ्रीडम कुछ हद तक विदेशियों को तो दिया जाता है, लेकिन उस पर उतनी फ्रीडम उन विदेशियों को नहीं मिलती जितनी फ्रीडम देश के नागरिकों को मिलती है, या सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस हैं जो उन पर आरोपित की जाती हैं। लेकिन राइट टू लाइफ ये हर ह्यूमन बीइंग का अधिकार है और ये किसी भी विदेशी नागरिक का भी अधिकार है, इसलिए ये अधिकार उसे मिलता है, भारतीय नागरिक को भी मिलता है और विदेशी को भी मिलता है। इस तरह से हम समझ सकते हैं कि जो विदेशी नागरिक हैं उनको कुछ अधिकार मिलते हैं जो भारतीय नागरिकों के पास भी हैं, लेकिन उनके पास कुछ ऐसे अधिकार नहीं होते जो भारतीय नागरिकों के पास हैं। ठीक है, इस सब के बाद हम देखते हैं enemy aliens also devoid of some other rights as well as like protection against arrest and detention provided in Article 22 of the Constitution. Article 22 जो कि कुछ खास मामलों में गिरफ्तारी से हमें संरक्षण प्रदान करता है, हमारे कुछ अधिकार हमें मुहैया कराता है, वो सारे अधिकार एनिमी एलियंस को नहीं मिलते हैं। इसलिए भी जो एलियंस हैं उनकी कैटेगरी में भी एनिमी एलियंस के अधिकार और कम हो जाते हैं। सबसे पहली बात, एक श्रेणी है सिटीजन, जिसे लगभग सभी राइट्स मिलते हैं। उसके बाद एक श्रेणी है एलियंस, जिसे सिटीजन से कुछ कम राइट्स मिलते हैं। उस एलियन की श्रेणी में भी दो कैटेगरीज हैं, friendly alien and enemy alien. Friendly alien को ज़्यादा राइट है बनिस्बत एनिमी एलियंस के। एनिमी एलियंस के पास और ज़्यादा जो राइट्स हैं उनका अभाव है, कमी है। तो citizen, friendly alien, enemy alien, ये एक घटता क्रम है अधिकारों का। इसके आधार पर उनके अधिकार लगातार कम होते जाते हैं। Enemy aliens also devoid of some other rights as well, like protection against arrest and detention is not fully enjoyed by the enemy aliens as it is enjoyed by citizens and friendly aliens. इसके साथ ही एलियन से संबंधित सभी बातें समाप्त हुई। आप समझ पाए होंगे। विदेशी नागरिकों को एलियन कहा जाता है, इनके पास सारे अधिकार नहीं होते हैं और इसमें भी दो श्रेणी है, दुश्मन देश का नागरिक और मित्र देश का नागरिक। इन सब बातों के आधार पर एलियन की बात पूरी होती है। फिर हम बढ़ते हैं स्टेटलेस पर्सन। स्टेटलेस पर्सन कौन होते हैं, आइए जानते हैं। It is very rare category of persons living in any country.
Sometimes many countries don't have any of such persons. Generally, the next generations of illegal immigrants comes under this category, and sometimes due to lack of documents related to citizenship could be the reason to declare any person stateless. राज्य विहीन व्यक्ति कौन हो सकता है? तो ऐसा व्यक्ति जो किसी ऐसे व्यक्ति की संतान हो जो किसी देश में इलीगली घुसा था, वो वहीं बस गया, उसके पास वो लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है जो सत्यापित कर सकें कि वो इसी देश का नागरिक है, क्योंकि उसने अवैध रूप से उस देश में एंट्री ली थी। उस व्यक्ति का पुत्र या पुत्री या जो भी उसकी संतान हो, उस संतान के पास भी किसी भी प्रकार के कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं होंगे और उसका अपना कोई स्टेट भी नहीं होगा जिसका कभी वो नागरिक रह चुका था। कि पिता या माता तो किसी राज्य के नागरिक हो सकता है रहे हों, लेकिन जो ये पुत्र है या पुत्री है ये फिलहाल किसी भी स्टेट का नागरिक नहीं है। That's why it is called as stateless person. वो स्टेटलेस पर्सन की कैटेगरी में रखा जाता है। अक्सर यही वजह होती है किसी भी व्यक्ति के स्टेटलेस पर्सन बन जाने की, लेकिन कभी-कभी उन सभी दस्तावेजों के अभाव में जो आपकी नागरिकता की पुष्टि करने वाले हों, उन दस्तावेजों के अभाव में भी आप स्टेटलेस की कैटेगरी में आ सकते हैं। सपोज कीजिए आपसे पूछा जाए कि आप किस देश के नागरिक हैं और आप बोले मैं भारत का नागरिक हूँ, तब आपसे कहा जाए कि इसकी पुष्टि कीजिए कि आप भारत के नागरिक कैसे हैं, और मान लीजिए आपके पास ऐसा कोई दस्तावेज ना हो जो इस बात की पुष्टि करता हो, ये कोई ऐसा दस्तावेज ना हो जो बताता हो कि आप इतने वर्षों से भारत में रह रहे हैं, कोई ऐसा दस्तावेज ना हो जो आप जो बताता हो कि आपके माता और पिता भारत के नागरिक थे, कोई ऐसा दस्तावेज ना हो जो इस बात की पुष्टि करता हो कि आपका एक नेटिव प्लेस है, आपका एक स्थायी निवास क्षेत्र है, और कोई ऐसा दस्तावेज भी ना हो जिसने इस बात की पुष्टि हो कि आपने भारत में ही शिक्षा ली थी, सारी स्कूलिंग आपकी भारत में हुई है, और भी जो रिलेटेड डॉक्यूमेंट है वो आपके पास ना रहे। ऐसी कंडीशन में आप कैसे प्रूफ करेंगे कि आप इस देश के नागरिक हैं? हो सकता है ऐसी स्थिति में आपको भी स्टेटलेस पर्सन की कैटेगरी में कुछ समय के लिए डाल दिया जाए। तो स्टेटलेस पर्सन की कैटेगरी में अक्सर इलीगल इमिग्रेंट्स के बच्चे आ सकते हैं और ऐसे लोग आ सकते हैं जिनके पास इस देश का नागरिक होने की पुष्टि करने वाले कोई भी दस्तावेज मौजूद नहीं है। प्रकार हम समझते हैं सिटीजन्स, एलियंस और स्टेटलेस पर्सन में स्टेटलेस पर्सन सबसे ज़्यादा कम सुविधाएं प्राप्त करते हैं, उनके पास लगभग कोई अधिकार नहीं होते हैं सिवाय कुछ बेसिक ह्यूमन राइट्स के। इतनी सारी बात अगर स्पष्ट हो गई हो तो हम अब अपनी अगली कैटेगरी की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि चौथी श्रेणी कौन सी है जिसके माध्यम से हमें देखने को मिलेगा कि अगली कैटेगरी कौन सी मिलती है। तो सिटीजन हमने देखा, एलियन हमने देखा, स्टेटलेस पर्सन देखा और एक कैटेगरी आ जाती है वो है रेफ्यूजीज़ की। रिफ्यूजीज़ की कैटेगरी में कौन आते हैं आपको भली भांति पता है। Refugees are those people, refugee वो लोग हैं जिन्होंने who take refuge in a country because of the fear of exploitation in their country on the basis of ethnicity, religion, language, nationality, political ideology और सोशल आइडेंटिटी। इन सभी आधारों पर अगर किसी देश में किसी नागरिक पर अत्याचार होता है और उसे वहाँ से भागना पड़ता है, किसी दूसरे देश में शरण लेनी पड़ती है, तो उसका स्टेटस रिफ्यूजी का होता है। हाल ही में जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आपके सामने आया है उसमें भी एक प्रकार की बात लगातार सरकार के द्वारा कही जाती है कि ये रिलीजियस परसिक्यूशन झेल चुके लोगों को नागरिकता प्रदान करने के लिए बनाया गया कानून है, क्योंकि उनकी जो धार्मिक प्रताड़ना है उसका कारण है कि उनका जो धर्म है वो भारत से संबंधित है, उस देश से संबंधित नहीं है जहां उनकी प्रताड़ना हो रही है। इसलिए भारत की ये नैतिक जिम्मेदारी है कि वो ऐसे लोगों को अपनी नागरिकता मुहैया कराए, क्योंकि उनके पास कोई और जगह बचती नहीं है रहने के लिए। तो रिफ्यूजी शरणार्थी होते हैं जो किसी दूसरे देश के होते हैं और भारत या किसी अन्य देश में शरण ले चुके होते हैं, क्योंकि उनका शोषण अलग-अलग वजहों से होने की संभावना होती है या हो रहा होता है। इसमें उनकी इथनिसिटी, जो उनकी नृजातीय पहचान है, उसके आधार पर शोषण हो सकता है, रिलीजन इसके आधार पर उनका शोषण हो सकता है, भाषा के आधार पर, नेशनैलिटी या पॉलिटिकल आइडियोलॉजी या फिर सोशल आइडेंटिटी, इन सब के आधार पर उनका शोषण हो सकता है। इस प्रकार हमने देखा सिटीजनशिप पढ़ने से पहले कि नागरिकों के अलावा कौन-कौन सी कैटेगरी के व्यक्ति किसी देश में एक समय में मौजूद रह सकते हैं और उनके क्या अधिकार होते हैं, उनके क्या, उनकी, उनको क्या सुविधाएं मिलती हैं। रिफ्यूजीज़ के अंतर्गत अगर हमें, हमारे देश ने उन्हें रिफ्यूजी का एक दर्जा दे दिया है तो फिर उन्हें कुछ सुविधाएं और कुछ अधिकार मिल जाते हैं और एक स्पेशल कैटेगरी। हालांकि रिफ्यूजी से संबंधित जो यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन है उस पर अभी तक भारत ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं, इसलिए वो किसी इंटरनेशनल रूल्स या इंटरनेशनल बॉडी के द्वारा बनाए गए नियमों के प्रति उसका ऑब्लिगेशन नहीं है। लेकिन फिर भी as a good country, as a civilised country, हम इस देश में शरण लिए गए लोगों के लिए भी कुछ सुविधाएं और कुछ नियम बनाकर रखते हैं, उन्हें कुछ अधिकार मुहैया कराने की कोशिश करते हैं। ये सारी बातें सिटीजनशिप जानने के लिए ज़रूरी थी और इससे आगे सिटीजन्स के क्या स्पेशल राइट्स होते हैं, उनमें क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़नी है, कौन-कौन से आर्टिकल्स उसके अंतर्गत आएंगे, इस सब पर चर्चा हम अपनी अगली क्लास में करेंगे। और फिलहाल के लिए इतना ही। और मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसे भी ज़रूर ज्वाइन करें।
और धीरे धीरे हम आपके सामने इसी तरह से नए नए कंटेंट लेकर आते रहेंगे नए नए सब्जेक्ट्स की नॉलेज लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए all the best for your preparation. Have a good day. Bye bye.